उन्नाव के चर्चित कांट के विरोध में मुरदबाद के कॉंग्रिस कारेकर्ता कलेक्टेट परिसर में एक दिवसीय उपवास पर धरने पर बैठ गए धने पर बैठे कॉंग्रिसियों ने मांग की है कि पीडित परिवार को पूरी तरह से सुरक्षा मुहिया कराई जाए और पीडिता को नियाय मिलना चाहिए वह ब्रतक के परिवार को 50 लाग का मुआबदा वह परिवार के सदस्य को सरकारी नोक्री दी जाए जिला अध्यक्त एपी सिंग का कहना कि बेटी बचाओ बेटी पड़ाओ का नारे देने वाली सरकार के लोगी ऐसी घटनाओ को अंजाम दे रहे हैं और सरकार में बढ़ती अपरादों की संक्या दिन बाद दिन बढ़ती जा रही है लूट हत्या जिसे अपरादों परदेश में हाम बात हो चुकी है उसका कारण यह है कि जिस तरीके से हार्थी जन्ता पार्टी के विरायक दोरा उसका सारी रिग सोसल किया गया इसके बाद उसके पिता को पुलिस कस्टेडी में मार दिया गया इसके बाद उसके चाचा को सडेंट के तैस फास करके उसको जेल में डाल दिया गया है और जब परसों वो अपनी चाची और मौसी के साथ पकील के साथ बहाँ पर मिलाई करने के लिए गई तो बापस लोटते समय है उसका प्रहायोचित ऐसा एक्सिडेंट कराया गया जिस प्रेकपर के नंबर प्लेट पर कालिक कुछी हुए पूरे हिंदुस्तान को जामखारी है यह बहुत सेंस्किब मेटर है उसके पुलिस प्रोटेक्शन किस लिए हटा लिया गया और इसके बाद वो आज अपनी जिंदकी और मौत की बीच में आकरी जंग लड़ रही है मुझे बहुत दुख के साथ कहना पड़ रहा है वो जीस हालत में है अगार बच जाती है तो बहुत बड़ी लगती होगी क्योंकि उसके बचले के चांस बहुत कम से लग रहा है तारम उसका है कि इतना एक्सिडेंट हुआ है उसकी चांसी की स्पोर्ट पिटेत हो गई है एक बकीर कोमा में है वो खुद कोमा में है तो इस तरीके से सरकार के विधायक को बचाने कि उसके डिरेक्शन पर अगर मनला को है लायन डॉर्डर कुछ उपट है मंतरी मौते का कोई स्टेट परिवार के साथ है और हम लोग मांग करते हैं कि पहली उसको उसके इन्वालव है उसे तर्दकाल इंटर प्रदेश से बाहर स्क्रीशी सेंटर जेर में बेजा जाए उसे यहां से स्कानांत्रित करने जाए जिससे कम से कम जो लोकल इस्तर पर उसका गैंग बना हुआ है उस झाल प्रोला का सकता है जा जो झाल प्रदेश तर्दकाल